दूस्तों बात कर रहें तो यहीमृता है, काफि जाते रहें जैसे कि बात कर रहें तो सबसे पहले नहइंग कंपनी की ये यह लीक का आह गया था सी चीज यह कि Qualcomm Snapdragon Android 12 के साथ एक इनका जो फोन है वो आने वाला मार्केट में हाला कि मैंने कुछ पत्व यह पता लगानी कोशिश करी तो अभी तो शायद इनका फोन अभी रेडी नहीं डेवलप्मेंट फेज में है शायद Q2 याने कि कुछ महीने बाद आपको देखने को मिल से देखते हैं नथिंग वाले यहाँ पर क्या करते हैं और किस टैप का प्रोडट कहां पर निकालते हैं और इसी के साथ ही बात करें तो कल यहाँ पर रियल्मी का 9 Pro Plus लांच हुआ था हाला कि बात किया है तो जो एक्सपेक्टेशन थी हमारी उससे थोड़ा सम्हेंगा लग बॉक्स में 65W का चार्जर आता है लिए फोन देखा जाया तो ग्लास बिल्ड वगरा कुछ चीज इनों ने हापे सॉलिड करी है और खास और पर देखाया तो कैमरा को अपना सेंटर बनानी कोशिक करिए कि पच्चेश दार में आपको बैस्ट पॉसिबल कैमरे वाला फोन तो आप बेज यहां रियल्मी 9 Pro पे जा सकते हैं यहां पर इस चीज को इस तरीके से प्रिजेंट करनी कोशिक की गई जो कि यहां पर काफी अच्छी चीज़ है हाला कि इसके साथ ही बात है कि इसके अडिनर डिस्प्ले फिंगर्प्रिंट स्केनर में आपको देखने को बल है कि ऑप्टिकल फिंगर्प्रिंट स्केनर है और यह रेज चोड़ता है और जो रेज रहती वो रिफ्लेक्ट हो के आती है तो उसका कैल्कुरेशन करता है और अभी यह नहीं चीज लेके आए मार्केट थोड़ा बहुत लों के हाथ में जाएगी टेस्टिंग का डेट आने वाला जो जमान है फोन सब पहले से महंगे हो रहे हैं और अब लगनी रहा कि जहां पहले आपको इतने सस्ते फोन देखने को मिलते थे 2018-19 में वैसा जमान आप यहां पर दुबारा से वापस आने वाला एदर और इसी के साथ ही बात कर तो गैलक्सी एस 22 स्रीज भी हो इंडिया में लॉँच और बाग्या है तो गैलक्सी एस 22 स्रीज इंडिया में स्नैब ड्रगन के साथ आने वाली है काफी कमाल की बात हो थी इतने साल से जो लोग है वो मांग रहे थी Qualcomm Snapdragon दो Qualcomm Snapdragon दो यार वो सिर्फ देखने को मलता था USM और कुछ की countries के अंदर इंडिया में तो कहीं आपको दर्शन देखने को नहीं मिलते थे हर साल वो Exynos लाते थे लेकिन पीछे की एक बात पता चली Exynos processor इस बार अच्छे तरीके से तयार नहीं है और Exynos processor का जो yield है वो काफी जाद काम है यानि काफी कम quantities में बना है इसलिए पर उन्हें Qualcomm Snapdragon के उपर काफी जाद रलाई करना पड़ रहा है और इसलिए वो Snapdragon के साथ ला रहे है लेकिन हाँ जो रेस चल रही थी ना कि यहाँ पर सबसे पहले कौन सी company होगी जो अपना फोन यहाँ पर लेकि आगी Qualcomm Snapdragon के साथ इंडिया के अंदर वो यार यहाँ पर Samsung का Galaxy S22 हो गया तो यार यह कहानी चल रही है लेकिन आप लोग कोई कैसा लगा मतलब जहां पहले हम Exynos आता था अपना AMD का जीप्यू निकाला लेकिन इंडिया में वो Qualcomm Snapdragon ला रहे है तो इस बारे में आप लोग के opinion है यह बात हम मुझे नीचे comment में बता सकते हैं और इसी के साथ ही बात करें finally तो जो Media Tech Demensity है न यह अपना एक नए chipset के उपर काम करी जो कि हो सकता है 8100 और कहा जा रहे है कि 1st March को यह launch होगा अभी तक देखा है तो Media Tech Demensity की जो phones है यह नएस processor वाले भी आपको market में देखने को नहीं मिली क्योंकि अभी देखा तो Media Tech ने announce कर दे लेकिन phones अभी नहीं आ रहे हाला कि कहा गया है कि mid 2022 से phones देखने को लेंगे लेकिन फिर भी देखने वाली बात होगी exactly कितना powerful होता है और एक important बात है कि आप लोगों ने 30,000 की रेंज में जहाँ पहले आपको Dimensity 1200 का प्रोसर देखने को मिल गया था ना अब ऐसा नहीं होने वाला कि Dimensity 9000 के साथ अगर अपने एक phone निकालते हैं तो क्या आप लोग इस phone को लेने में interested होगी कि नहीं होगे मतलब आप ऐसा expect नहीं कर सकते हैं आपको 30 के नीचे मिले 30 से 40 से 35 की range ही हाँ टच हो सकती है और शायद इसी problem को solve करने के लिए Dimensity 8000 निकाला गया था हाला कि जो इनके कुछ testing models होते हैं वो surface होए तर उसके कुछ benchmarks बगर देखे दे जो देखके काफी अच्छला कि CPU में अच्छी performance दे रहे हैं लेकिन GPU में अभी थोड़ा सहाँ पे पीछे निकल रहे हैं दिखते हैं आने वाले future में क्या हैती MediaTek की कहानी और आप लोग बताई कि अगर आप लोग को choice मिले MediaTek की, Exynos की, Qualcomm Snapdragon की आप इसमें से किसको लिएना पसंद करोगे ये बात आम मुझे नीचे के अवेंट बता सकते हैं वेल थैंक्यों को वीडियो देखने के लिए वीडियो पसंदे है लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर देना थैंक को कूडियो देखने के लिए मैं सब्सक्राइब के अंदर गुडबाए